अपने शौक पूरे करने के लिए युबग बन गए चोर विलासिता हासिल करने के लिए मोबाल स्नेचिंग शुरू की वही ये लोग उन लोगों को निशाना वाना आते थे जो बेसुध होकर अपने फोन को इस्तमाल करते रहते थे करीब एक साल से ये दोनों इसी तरह से लोगों को निशाना बना कर मोबाल चीन कर भाग जाते हैं बता दें कि ये दोनों युबग ऐसे लोगों पर नजार रखते थे जो बेसुध होकर अपने फोन को लेकर रास्ते में खड़े होके बात करते थे वही इन से फोन छीन कर ये लोग भाग जाया करते थे साथ ही ओने पोने दामों में उन फोनों को बेच भी दिया करते थे ये सिलसिला तकरीबन एक साल से चल रहा है जिनका भांडा फोर्ड उस समय हुआ जब पीजी कॉले इस सिदिक यूवक अपने फोन पर बात कर रहा था उसी दोरान इन दोनों यूवकों ने उसका फोन छीन कर भागना चाहा यूवक ने इनकी गाड़ी का नमबर नोट कर लिया जिससे पुलिस को इन तक पहुचने में आसानी हुई वही इन दोनों यूवकों ने कई सारी चोरियों को भी कबूल किया है साथ ही इन दोनों आरोपियों के पास से मोबाइल फोर में बरामाद हुआ है हाला कि बाकी के मोबाइल ये लोग बेच चुके थे कि आरोपियों को अपना निशाना बना के थे जो कि रस्तों में अपने मोबाइल पर चलते हुए बात करते हुए जाते हुए तो इसी में एक लड़का करीब 12 दिशंबर को पीजी कोलेक के साथ में अपने मोबाइल से बाहर करता हुए जा रहा था क्यारिकवरी में अभी तक हमारा मोबाइल गया था? आपी वो मुबाइल लिया के पकड़ा गया है और तीन मुबाइल अन वारदातों के भी इनने बताये इनों ने अपना गुद्वाली छेत्रों के इन शेत्र में कही अपना है और नगातार पिछले एक वर्ष से यह वारदाते कर रहे थे ऐसी इन लोग अफुस्तास में बताय है और गिरों से भी कोई संबन है इनका गिरों से कोई संबन है लेकिन यह भी नई उमर के लगते है और अपने जो नए शोकों की वज़े से वारदाते करने लगे इनका कोई अ झाल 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 झाल